बहुत अच्छा कम्युनिस्ट मूड के बारे में उन्होंने बात की। इस्लाम पर थोड़ी सी बात मैं करता हूं। ये कह रहे हैं सात साल से, इससे और थोड़ा पीछे, ऐसा कैसे है दुनिया भर में उग्र, उद्दंड, उजड और बुद्धिहीन समाज कैसे बनता है? सेना में जो परेड रहती है और सिस्टम है, डूज और डोंट्स बड़े क्लियर होते हैं। आपको लगातार प्रैक्टिस करनी होती है, तभी उसके बाद ये अभ्यास आता है कि आदेश पर पालन करना है। लोगों को इसकी जानकारी नहीं है कि मुसलमान पर कितना दबाव होता है कि तुम्हें क्या-क्या करना है। मैं कुछ चीजें पढ़ के सुना रहा हूं, अंडरस्टैंडिंग मोहम्मद से मैं रेफरेंस दे रहा हूं, इसीलिए मैं इस किताब का बहुत एडवोकेटिंग करता हूं कि जरूर पढ़िए। पानी से तीन बार कुल्ला करो, नाक के दोनों छेदों को तीन बार पानी डाल के साफ करो, चेहरे को तीन बार धो, दाईं बांह को तीन बार कोहनी तक और फिर बाईं बांह को, ध्यान रखना पहले दाईं धोनी है, फिर उसके बाद बाईं बांह को कोहनी से तीन बार धो, भीगे हाथ से पूरे सिर अथवा इसके किसी एक भाग को साफ करो, तर्जनी उंगली से कान के भीतर के भाग को साफ करो और अंगूठे से बाहरी हिस्से को, ये भीगी उंगलियों से किया जाना है, भीगे हाथों से गले को पोंछो, दाएं पांव से शुरू करके दोनों पांव को घुटने तक धो।
आप फतावा रज़विया पढ़ रहे हैं क्या?
नहीं, अंडरस्टैंडिंग मोहम्मद, पाजामा पहनना है तो पहले दाएं हिस्से से शुरू करो, फिर उसके बाएं बाद बाएं, उतारना हो तो बाएं पहले उतारो फिर दायां उतारो, टॉयलेट में जाओ तो दुआ पढ़ते हुए सर पे टोपी बांध के, हर समय एक ना एक, एक ना एक चीज जीवन के। अगर आप मुझे थोड़ी सी अभद्रता की अनुमति दें तो मैं एक वाकया सुनाता हूं मौलाना का, बड़ा बढ़िया, मगर आपको छूट देनी पड़ेगी।
हाँ, बड़ा नहीं, मैं छूट दे सकता हूँ, लेकिन कोई ऐसा हो तो उसको डैट डॉश डैश डैश कर दीजिएगा।
मौलाना वाज कर रहे थे रामपुर का
जैसे जैसे आप मोतिया कर देते हैं ना, मोतिया कर देते हैं, सुंदर शब्द को आप जो है बिगाड़ देते हैं मोतिया करके, उसी उसी प्रकार उसको उसको भी कर दीजिएगा।
<laughs> नहीं, ये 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 तो खरा खरा है। मौलाना वाज कर रहे थे जी, रामपुर में वाज कर रहे थे और सब्जेक्ट था गुस्ल, कि किन हालात के बाद नहाना गुस्ल करना जरूरी है। तो उन्होंने बताया कि आ, कोई शख्स वस्ल करे यानी इन्वॉल्व हो, सेक्स करे तो गुस्ल वाजिब होता है। तो अजहर नुमानी बहुत शरारती आदमी थे, उन्होंने हाथ उठाया, शायर थे, उनका जी बोले कोई शख्स अगर हमजिंसी कर रहा हो तो होमोसेक्सुअलिटी, तो मौलाना ने कहा दोनों पे गुस्ल वाजिब होता है। तो उन्होंने मंतक पे ली कि फाइल पे वाजिब होता है वो तो अलग है, मगर मफूल यानी पैसिव पे क्यों वाजिब होता है? तो मौलाना बोले हो सकता है आपका ख्याल से हो, मगर मैं तो नहा लिया करे था। सो जिंदगी
हमें लगता है कि आ, आपका क्या विचार है?
जिंदगी की बिल्कुल बिल्कुल
तुफैल के फतवे करके हम लोग जारी करें कुछ क्या?
मैं बिल्कुल पर्सनल बातें आप किन किन सब्जेक्ट पर। अच्छा, उससे होता क्या है कि मुसलमान 24 घंटे डरा रहता है कि उससे कोई गलती ना हो गई हो, गुस्ताखी ना हो गई हो, इस्लाम की शान में कुछ गड़बड़ ना हो गई हो, नमाज पढ़ने में, फलाने काम में, वो चौबीस, और ऊपर से उस पर सवार रहता है कि वो शैतानों से घिरा हुआ है, जादूगरों से घिरा हुआ है, कुफ्र से घिरा हुआ है, इन काफिरों को उसे दीन में लाना है। तो 24 घंटे उसके मन में ये संघर्ष चलता है। वो कभी ये बेसिक बात कि ये पैगंबर हैं भी, कुरान अल्लाह की किताब है भी, दीन सच भी है, कहीं फेक आइडेंटिटी तो नहीं है, इस बात को सोच ही नहीं पाता। कुरान पढ़ता है मगर वो इस इंटेंशन से, क्योंकि उसको इतने तरह हाथ धो और यूं करो और ऐसी पाकी करो और ऐसे बैठो, इतना ज्यादा ग्लोरीफाई कर दिया जाता है और टेरराइज साथ में कर दिया जाता है कि वो इस पर जहन ही नहीं लगा पाता। अच्छा, मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जिन्होंने दीन छोड़ दिया है, जो मुर्तद हैं, मेरे दोस्त हैं, तो वो बताते हैं कि साहब जिस लम्हे में हमने ये तय किया कि हमारी आंख खुली तो एकदम से ऐसा लगा कि हम अंधेरे से बिल्कुल बाहर रोशनी में आ गए, सूरज का उजाला आ गया है। मगर उस सूरज के उजाले के बाद ग्रे एरिया नहीं है, वो बिल्कुल डार्कनेस शुरू हो जाती है वहीं से। एक कदम आगे रखा तो सूरज दिन का उजाला है और एक कदम अंदर रखा तो भयानक गहरी सुरंग है जो बिल्कुल अंधेरे से भरी हुई है। ये एक बड़ी समस्या है और इस सुरंग पर अटैक नहीं होता। ये लगातार चुनौती देने का काम है, इस पर सवाल ही नहीं उठाया जाता। दुर्भाग्य है कि विश्व भर में ये हाल है। एक सत्यार्थ प्रकाश ने जरूर यहां पर किया, मगर वो भी बहुत बड़े पैमाने पर ब्रिटिश पीरियड में ही हुआ। अब तो बिल्कुल ही मट्टी डाल दी गई है, कोई बात ही नहीं करता। ये बड़ी समस्या है जो मैंने आपको एक वाकया सुनाया, इससे
ये तो आप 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 किस तरह की बात करना चाहते हैं? या तो बेडरूम में तरह तरह के फतवे हैं, उनके ऊपर बात करें क्या खुले में?
मैं ये तो कह रहा हूं, मैं और सुना सकता हूं, मगर वो बिल्कुल मतलब ये तो बहुत ही ठंडे पानी वाला, इसलिए और आगे नहीं जाऊंगा।
<coughs> मैं नहीं नहीं, वो तो आप ऐसा है।
मगर ऐसे ऐसे वाकयात हैं देखिए, आप आप जैसे शिया हजरात की एक बड़ी अच्छी तकरीर है, मैंने पाकिस्तान की तकरीर सुनी, वो कहते हैं कि रंगीला रसूल जिस किताब पर महाशय राजपाल की हत्या हुई, वो किताब पूरी तरह से सुन्नी इस्लामी लिटरेचर का हिस्सा है, उसकी हर बात सच है। और अगर सच है तो शिया समझ पाते हैं आप और मैं क्यों नहीं समझ पाते? तो ये वैचारिक इतना विभ्रम की स्थिति है कि सात साल नहीं, वो जो बच्चा पैदा होता है वो आसपास से बच पैदा होते कान में उसके कुरान की अजान, कुरान की आयत पढ़ दी गई, अजान बोल दी गई, लगातार उसके मन में यही सारा संस्कार डाला जाता है। सात साल तो बहुत देर है, वो तो पैदा होते ही इस माहौल में आता है।
जबकि ये, और समस्या ये कि जो दूसरा वर्ग है जो इससे ग्रसित है, जिसे एक फाड़ खाने को दौड़ रहा है, उसे पता ही नहीं है कि उसके साथ क्या हो रहा है। शेर जानता ही नहीं है कि उसे जंगली कुत्तों ने घेरा हुआ है, उसे अंदाजा ही नहीं है। और कम्युनिस्ट भी इस बात को देखिए, किसी भी कम्युनिस्ट कंट्री में इस्लाम को नहीं, उन्होंने बिल्कुल सही बात की, कम्युनिस्ट कंट्री में इस्लाम टिकने नहीं देता। और जहां कम्युनिस्ट नॉर्मली जो ये इनकलाब जिंदाबाद है, क्या नाम, ईरान का, वो लेफ्टिस्ट का था। जहां जहां लेफ्टिस्ट थे उन्होंने, और उनके हाथ से जब इस्लाम ने पकड़ा तो बिल्कुल भून के खा गए, किसी को नहीं छोड़ा। वो जानते हैं एक दूसरे को, मगर ये बिल्कुल सही बात है कि कुत्ते और भेड़ियों का गिरोह साथ हो गया है। ये फूलन देवी और पुतली देवी भाई दोनों की दोनों मिलके गोलियां चला रही हैं, और जिन पर गोली चल रही है वो इसको नहीं जानते, इसका ध्यान नहीं कर रहे। बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति।
नहीं, वो तो बात सही है। तो मैंने बताया कि आ, आपके पैजामे का साइज़ क्या होना चाहिए, उसके नाड़े का साइज़ क्या होना चाहिए, कुर्ता कैसा होना चाहिए, किधर से पहना जाना चाहिए, और आपके जो अं, अंतरंग कार्य हैं वो कैसे होने चाहिए, ये सब पूरा का पूरा उसमें फलसफा है। इस, इस फलसफे का नाम यही है। और अरुण शौरी जी ने किताब लिखी ना बड़ी सुंदर, वो हाँ, वो yes the world of fatwas.
फतवा, एक्सीलेंट बुक।
तो उसमें उन्होंने एक ये एक ऑब्जर्वेशन किया है, जो मैंने कहा कि उसके पूरी किताब का निचोड़ में उसी को मानता हूँ कि Islam is obsessed with externalities, कि इस्लाम में अंदर देखने को कुछ नहीं है, जो कुछ भी है वो सब बाहर की देखने वाली दृष्टि ही है। इसीलिए <clears throat> वो यदि चाहें भी कि वो सनातन धर्म को समझने का प्रयास भी करें तो वो नहीं समझ सकते। आ, हमारा जो मार्क्सवादी दर्शन है वो थोड़ा अलग है। वो अंदर घुस के पहले दुश्मन को पहचानते हैं, दुश्मन का थॉट प्रोसेस समझते हैं और दुश्मन के थॉट प्रोसेस को पकड़ करके फिर उसको माइंड कैप्चर करने का प्रयास करते हैं। इसीलिए आप देखते होंगे कि <clears throat> इस्लाम तो खाली चिल्ला चिल्ला के ये ये कुफ्र है, अरे ये शिरक है, और मुशरिकीन जो है वो वाजिबुल कत्ल है, इस तरह की फालतू के बयानबाजियों में उलझा रहेगा। <clears throat> लेकिन मार्क्सवादी जो हैं वो आपके पूरे आगम शास्त्र को पढ़ेंगे, किसी भी मंदिर का आगम पढ़ेंगे, उसका फिर निचोड़ निकालेंगे और फिर किस प्रकार से जो आपकी रीति परंपराएं, आपके रिचुअल्स वो गलत हैं, उसको सिद्ध करने के तर्क निकालना आरंभ कर देंगे। वो जानते हैं कि एक ही तर्कशील समाज है सनातन समाज, तो इसको तर्क से हराओ, तो वो उसके तर्क और उसके कुतर्क निकालना आरंभ कर देंगे।